कभी-कभी पाँव मुड़ने से इस तरीके से सूजन आ जाती है या फिर मोच आ जाती है। इसे ठीक करने के कई इलाज हैं, लेकिन आज मैं आपको सबसे बेहतरीन इलाज बताने वाली हूँ। पहले की दो पिक्चर्स में आपने देखा कि किस तरीके से सूजन हुई थी, लेकिन अब ये सूजन बिल्कुल कम है, ना के बराबर है। ये किस तरीके से बिल्कुल ठीक हुई है आज मैं आपको बताने वाली हूँ। एकदम रामबाण इलाज है, मैजिकल इलाज है, जिसकी हेल्प से बहुत ही आसानी से दर्द और सूजन सब कुछ चला जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस इलाज को।
अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे Instagram अकाउंट को भी फॉलो करें।
यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, करीब एक चम्मच मैंने डाला है। आपके पास अगर सरसों का तेल नहीं है तो आप कोई और तेल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है मोच में, दर्द में, चोट में, किसी भी इस तरीके के इलाज में। जैसे ही सरसों का तेल थोड़ा सा गर्म हो जाता है, इसमें हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन जो है इसमें सबसे ज़्यादा जादू का काम करने वाली है। इसकी हेल्प से सारा दर्द, मोच, अगर आपका मांस फटा हुआ है, सब कुछ ठीक हो जाएगा। गरम तेल में आप इसे डालें और उसके बाद में आप गैस को बंद कर दें। जैसे ही ये थोड़ी सी चटकने लगे, हम इसमें डालेंगे हल्दी। बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट्स है जो आपके घर पे हमेशा अवेलेबल होती है, लेकिन इलाज इतना अच्छा होगा, मतलब मुझे भी नहीं पता था ये, मैंने किसी से सुना था, मेरी बेटी के पैर में चोट लग गई थी, उन्होंने मुझे बताया और मैंने यूज़ किया। सच में इतना इफ़ेक्टिव था कि मैंने सोचा कि मुझे ये ज़रूर बताना चाहिए बाकी लोगों को भी, ताकि अगर किसी के बच्चे को या बड़े को इस तरीके से चोट लग जाती है तो वो बहुत ही आसानी से घर पे इसका इलाज कर पाएँ। तो चलिए, मैंने उसमें एक चम्मच हल्दी डाल दी थी बंद गैस में, उसे साइड में रख दिया है। अब गेहूं के आटे की हम इस तरीके से रोटी बनाएंगे। रोटी बहुत ज़्यादा मोटी ना बनाएं और बहुत ज़्यादा पतली भी ना करें, बिल्कुल मीडियम सी आपको थिकनेस रखनी है। अब इस रोटी को हमें तवे पर सेकना है, लेकिन इसे एक ही तरफ से सेकना है। सरसों का तेल, हल्दी, अजवाइन और ये गेहूं के आटे की आधी पकी हुई रोटी, ये इतना मैजिकल काम करती है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा है। सिर्फ पैर की चोट में नहीं, और भी कहीं आपको मोच वगैरह आई है, अगर आपकी कमर वगैरह मुड़ गई है, इस तरीके की कोई भी चीज़ है तो उन सारी चीज़ों में आप इसे यूज़ करें। एक ही बार के इस्तेमाल में ये बहुत बढ़िया तरीके से अपना काम करती है। गरम तवे पर हमें डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, और एक ही तरफ से हमें हल्का सा पका लेना है, दूसरी तरफ से कच्चा रखना है। और उतना नहीं पकाना जितना हम आम तौर पर रोटियों को पकाते हैं, थोड़ी सी कच्ची ही रखनी है और इसे हमें उतार लेना है। जिस साइड आपने तवे की तरफ रखी थी उस तरफ हमें ये हल्दी और तेल वाला मिश्रण जो है वो नहीं लगाना है, बल्कि ऊपर की साइड जहाँ पे बिल्कुल भी सिकी हुई नहीं है रोटी, वहाँ पे हमें इस मिश्रण को लगा लेना है और गर्म रोटी को ही इस मोच पर बांधना है। अब बच्चे हैं तो ज़्यादा गर्म रोटी को नहीं बांधने देते हैं, तो हल्की हल्की गर्म हो उस टाइम पे आप बांधें, लेकिन अगर आप बड़े हैं तो कोशिश करें कि जितनी गर्मी आप सहन कर सकते हैं उतना आपको बांधना है। हाथों से या किसी भी स्पैटुला से ये जो मिश्रण है इसके ऊपर फैला लें। ये मैंने बनाकर रख लिया है, रोज़ इसे ही यूज़ करने वाली हूँ। आप चाहें तो एक साथ दो तीन दिन का बना लें या फिर रोज़ नया बना लें, जैसे आपको ठीक लगता है। या अजवाइन के जो दाने हैं वो भी ऊपर रोटी के ऊपर नज़र आने चाहिए, क्योंकि जब वो आपकी स्किन को टच होंगे तो ये मैग्नेट चुंबक जैसा काम करेगा और आपके अंदर का दर्द जो है वो सारा खींच के बाहर निकाल देगा। अच्छे तरीके से इस मिश्रण को फैला लें और उसके बाद में पैर के जिस एरिया में आपको चोट लगी है, आपका अगर मांस फट गया है, मोच आ गई है, अकड़न आ गई है, तो बस उसी के ऊपर आपको इसे डालना है। ये मेरी बेटी बहुत मुश्किल से मुझे लगाने देती है, हर बार इसके नखरे होते हैं कि मम्मी गर्म है, लेकिन कोशिश करें कि हल्की फुल्की गर्म तो हो, क्योंकि थोड़ी सी रोटी गर्म होगी तभी उसका असर करेगी। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा नीला नीला भी हो गया है इसका पैर, लेकिन इससे ये बिल्कुल ठीक हो जाने वाला है। तो इस रोटी को उसी एरिया पे आप डालें जहाँ पे आपको मोच आई है या फिर चोट आई है। अब इसे बांधना है, पट्टी से हम बांधेंगे। हो सके तो आप क्रीप बैंडेज इसके ऊपर लगा सकते हैं। इस तरीके की क्रीप बैंडेज आती है बाज़ार में, अगर हो सके तो इसे ख़रीद लें, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं आती, सस्ती आती है। इसका फ़ायदा ये होता है कि ये गर्माहट पैदा करती है चमड़ी के अंदर। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल कपड़े या नॉर्मल पट्टी से भी काम चला सकते हैं। बस हमारा मोटिव ये होना चाहिए कि जो शरीर की गर्मी है वो अंदर रहे और उस गर्मी और इस रोटी और बाकी चीज़ों से मोच जो है हमारी ठीक हो जाए। वैसे अगर बहुत ज़्यादा सूजन आती है तो हम बर्फ़ से पहले सूजन को हटाते हैं और फिर उसे गर्म सेक देते हैं। दो तरीके होते हैं सेक देने के, ठंडा और गर्म। ज़्यादा सूजन है तो पहले बर्फ़ से थोड़ी सी सूजन कम कर लें और उसके बाद में ये गर्म सेक दें और उसके बाद में इस तरीके से इस क्रीप बैंडेज को बांध दें। जब आप बैंडेज बांध रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि इसके ऊपर कोई भी सिलवटें ना हों, बहुत ज़्यादा टाइट भी ना बांधें, बहुत ज़्यादा ढीली भी ना बांधें। इन चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से बच्चे को, बड़े को गर्माहट भी मिलेगी। जो हमने हल्दी का लेप बनाया है वो बहुत अच्छी तरीके से अपना असर करेगा। इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दें, सुबह आप देखेंगे तो दर्द तो बिल्कुल ही बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगा, सूजन भी एकदम कम हो जाएगी। तो ज़रूर ट्राई करें और इसे तीन चार दिन तक रोज़ लगाएं।